साथियों, जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान, इन भावनाओं को साथ लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं। मुझे खुशी है कि दो दिन पुर्व देश के इतिहास में किसानों के लिए बनाई गई सबसे बड़ी योजना की शुप शुरुवात हुई है। बाबा गोरगनात का तो इस भूमी से भी नाता रहा है। उनके आशिरवात से यूपी के गोरगपूर से प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी को लौच किया गया। एक बटन दबाते ही देश भरके एक करोड से अधिक किसानों के बैंक खाते में दो हजार रुपिय की पहली किस पहुँच गई है। और बाकियों को बेजने का काम तेज गती से चल रहा है। साथियों जो रुपिय सीधे मोधी सरकार देश के बारा करोड से जादा छोटे किसान परिवारों को देने वाली है। उसमें चूरू और राजस्तान के भी पचास लाग से अधिक किसान परिवार शामिल है। पचास लाग किसान परिवार। लेकिन मेरे भाईयो बहनों खास करके राजस्तान के मेरे किसान भाईयो बहनों दुख की बात ये है। कि परसों जिन एक करोड से अधिक किसान परिवारों को मोधी सरकार की तरफ से सीधी मदद की पहली किस्त पहुँची। क्योंकि उसमें चूरू का राजस्तान का एक भी किसान परिवार नहीं है। क्यों हुआ ऐसा? इसलिए हुआ क्योंकि यहां की सरकार ने अभी तक केंद्र सरकार को लाभारती किसानों की सूची ही नहीं भेजी है। उत्तरपदेश ने भेजी, बिहार ने भेजी, महराष्टा ने भेजी, गुजरात ने भीजी, तमिलाडू समेत, अनेक राज्यों ने सूची भेजी। लेकिन राजस्तान की कॉंग्रेस सरकार से किसानों की लिस्ट मिलने का हमें आज भी इंतजार है। मैं राजस्तान की कॉंग्रेस की सरकार को इस चुरू की धर्ती से राजस्तान की भूमी पर आकर के आगरपुरवग्विनंति करता हूँ कि वो किसानों के हीत के लिए हमने जो योजना शुरू की गई है की है इस योजना को रोकने का प्रयास न करें। राजस्तान के किसानों का नुक्सान न करें। आप मुझे बताईए भाईयों राजनिति अपनी जगा पर है लेकिन किसानों का हाग रोकना चाहिए क्या। अगर दिल्ली सरकार देती है तो मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए अगर किसानों के जेब में पैसा आएगा खर्टा करेगा तो राजस्तान का भला होगा कि नहीं होगा राजस्तान के किसान का भला होगा कि नहीं होगा लेकिन पता नहीं मुझे समझ नहीं आ रहा है हमारे कॉंग्रेस के मित्रों को हो क्या गया है साथियों आपके इस प्रधान सेबग ने किसानों के लिए जो योजना बनाई है उसका लाब आपको निरंतर होगा बलेवाद देर कर रहे हो लेका हम पीछे लगे है सूची लेकर के रहेंगे और राजस्तान के किसानों को भी पाइसा पहुचा के रहेंगे और अभी की स्थिती के हिसाब से ही 75,000 करोड रुपिये हर वर्स किसानों के बैंक खाते में सीधे बीना किसी बिचोलिये के कोई दलाल के बीना सीधे सीधे किसानों के खाते में जमा हो जाएंगे इसका मतलब यह हुआ कि अगले 10 साल में साड़े साथ लाग करोड रुपिये किसानों के बैंक खाते में ट्रांसपर किये जाने वाले हैं साड़े साथ लाग करोड रुपिया और इसके लिए किसानों को कुछ नहीं करना है आपके फोन पर संदेश आएगा कि पैसे जमा हो गए हैं फिर बैंक में जाएए एटियेम में जाएए पैसे निकालिए और बीच खात दवा जैसे अनेक जरुरतों को पुरा किजिए भाईयों भेनों एक फर्वरी को जब संसद में इस योजना का अहलान हमने किया था तो कई लोग कहने लगे थे कि ये हो ही नहीं पाएगा ये नामुम्किन है लेकिन अब नामुम्किन मुम्किन है क्योंकि ये मोदी सरकार है पचीस दिन के भीतर भीतर किसानों के खातों में पहली किस्त पहुंचनी शुरू हो गई कि ये कि ये लुदी ये ये लुदी ये नामुम्किन हृव्ज।